दोस्तों आप यहाँ पर जो ये switch board देख रहे हैं, इसका connection करना है। तो इसका connection किस तरह से करना है वो पहले आप समझ लीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो ये switch है इसका connection इस फाइव पिन Socket के साथ करना है। इसके बाद ये वाला जो switch है इसका connection इस holder के साथ करना है। इसके बाद ये वाला जो switch है इसका connection इस फाइव पिन Socket के साथ करना है। इसके बाद ये वाला जो switch है इसका connection इस टू पिन Socket के साथ करना है। इस तरीके से इसका connection करना है। तो चलिए मैं इसे पलट लेता हूँ। पलटने के बाद आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखें ये जो दो वायर है ये दोनों वायर इस holder का है। इसमें मैंने वायर पहले से लगा दिया, जैसे ये holder है ना, तो यहाँ से दो वायर मैंने इस तरह से निकाल दिया। तो ये वायर निकाल लेने से क्या होता है कि यहाँ बाद में holder कसने बाद दिक्कत नहीं होता है, यहाँ पर वायर निकला हुआ रहता है तो इसका connection करने में आसान हो जाता है। तो इस तरह से दो वायर निकाल करके आप रख लीजिएगा। अब आप यहाँ पर समझिए, देखिए ये वाला जो switch है इसका connection इस फाइव पिन Socket के साथ करना है, इस switch का connection इस holder के साथ करना है। इसके बाद इस switch का connection इस फाइव पिन Socket के साथ करना है, इस switch का connection इस टू पिन Socket के साथ करना है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, जो ये वाला switch है इस switch का नीचे वाला टर्मिनल है, यहाँ से आपको देखिए इस switch के नीचे वाला टर्मिनल में वायर जोड़ना है। फिर यहाँ से आपको इस switch के नीचे वाला टर्मिनल वायर जोड़ना है। फिर यहाँ से आपको देखिए यहाँ पर जो ये वाला switch है इस switch के नीचे वाले टर्मिनल वायर जोड़ना है। तो मैं यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ वायर जोड़ लेता हूँ। उसके बाद आपको आगे बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से देखिए यहाँ पर वायर जोड़ दिया, फिर यहाँ से मैंने यहाँ पर वायर जोड़ दिया, फिर यहाँ से मैंने देखिए यहाँ पर वायर जोड़ दिया। अब आपको क्या करना है, अब ये वाला जो switch है इसका ऊपर वाला जो ये टर्मिनल है यहाँ से आपको वायर जोड़ना है ये एल वाला टर्मिनल में, जो यहाँ पर एल लिखा हुआ है, तो यहाँ पर वायर जोड़ लेना है। इसके बाद ये वाला जो switch है इसका जो ये ऊपर वाला टर्मिनल है यहाँ से आपको वायर जोड़ना है। देखिए इस Socket का जो ये एल वाला टर्मिनल है यहाँ पर एल लिखा हुआ है, तो ये एल वाला टर्मिनल है, तो यहीं पर आपको वायर जोड़ना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो holder का ये दो वायर यहाँ से निकाला गया इसमें से कोई एक वायर आपको यहाँ पर जोड़ देना है, ठीक है। इसके बाद जो है कि इस switch का जो ऊपर वाला टर्मिनल है यहाँ से आपको क्या करना है, जो यहाँ पर टू पिन Socket का ये वाला टर्मिनल है और ये वाला, इन दोनों में से किसी एक में आपको वायर जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ये सब वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ और आगे बताता हूँ। आप देख सकते हैं इस switch का जो ऊपर वाला टर्मिनल है यहाँ से मैंने इस Socket का एल वाला टर्मिनल में देखिए यहाँ पर एल लिखा हुआ, यहाँ पर वायर जोड़ दिया। अब इस switch का जो ऊपर वाला टर्मिनल है इसमें holder से जो दो वायर निकाले थे इस holder से, उसका एक वायर यहाँ पर जोड़ दिए हैं। अब इस switch का ऊपर वाला टर्मिनल से देखिए इस फाइव पिन Socket का जो ये एल वाला टर्मिनल है इसमें वायर जोड़ दिए, ठीक है। इसके बाद इस switch का ऊपर वाला टर्मिनल से ये जो टू पिन Socket का ये ऊपर वाला टर्मिनल है यहाँ पर वायर मैंने जोड़ दिया, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये वाला टर्मिनल है यहाँ से आपको सीधा देखिए यहाँ पर वायर जोड़ना है। तो ये एन वाला टर्मिनल है, देखिए एन लिखा हुआ है, तो ये एन वाला टर्मिनल है। तो यहाँ से आपको यहाँ पर वायर जोड़ना है जो ये एन वाला टर्मिनल है। इसके बाद आपको यहाँ से इस टू पिन Socket का जो नीचे वाला टर्मिनल है इसमें वायर जोड़ना है। तो मैं यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे दिखाता हूँ और बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से वायर को यहाँ पर जोड़ दिया, फिर यहाँ से मैंने वायर को यहाँ पर जोड़ दिया। अब ये जो holder का दूसरा वाला वायर है, इस वायर को कहाँ पर जोड़ना है ये आप अच्छी तरह से पहले समझ लीजिए। तो इस वायर को आप देखिए यहाँ पर जोड़ सकते हैं, या फिर आप इस वायर को यहाँ पर जोड़ सकते हैं, या फिर आप इस वायर को यहाँ पर जोड़ सकते हैं। ठीक है, तो मैं इस वायर को देखिए यहाँ पर ही जोड़ देता हूँ, इसके बाद आपको दिखाता हूँ और आगे बताता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने holder वाले वायर को यहाँ पर जोड़ दिया। अब इसमें फेज और न्यूट्रल connection करना है। तो फेज का connection कहाँ कहाँ किया जा सकता है, न्यूट्रल connection कहाँ कहाँ किया जाता है, इस पर आप ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो इसमें फेज का connection आप यहाँ पर कर सकते हैं, या फिर आप फेज का connection यहाँ पर भी कर सकते हैं, या फिर आप फेज का connection यहाँ पर कर सकते हैं, या फिर आप फेज का connection देखिए यहाँ पर भी कर सकते हैं। और इसमें न्यूट्रल का connection कहाँ कहाँ किया जा सकता है वो भी आप समझ लीजिए। न्यूट्रल connection आप यहाँ पर कर सकते हैं, या फिर आप न्यूट्रल connection यहाँ पर कर सकते हैं, या फिर आप न्यूट्रल connection यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, फेज का connection यहाँ पर कर देता हूँ और न्यूट्रल connection मैं यहाँ पर कर देता हूँ। इसके बाद आपको दिखाता हूँ और बताता हूँ। आप देख सकते हैं ये जो रेड वाला वायर है ये फेज का वायर है जिसे मैंने यहाँ पर जोड़ दिया, और ये ब्लैक वाला वायर है जो न्यूट्रल का वायर है जिसे मैंने यहाँ पर जोड़ दिया। अब चलिए इस switch board को पहले चेक करके आपको दिखा देते हैं कि ये काम करता है या नहीं। इसके बाद आपको आगे बताऊंगा कि आपको क्या करना है। तो चलिए अब मैं इसे चेक करके आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो ये टू पिन Socket है इसे ही चेक कर लेता हूं। तो देखिए मैंने इसमें इसे लगा दिया, इसका switch ये वाला है तो इसे मैं ऑन करता हूँ। तो देखिए ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब चलिए मैं इस फाइव पिन Socket को चेक करके दिखाता हूँ। तो इसका जो switch है ये ये वाला है, तो ये बिल्कुल सही यहाँ भी काम कर रहा है। अब चलिए ये वाला जो फाइव पिन Socket है इसे चेक कर लेते हैं। तो इसका switch देखिए ये वाला है, तो देखिए ये वाला भी बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब ये holder बच जाता है, तो इस holder को मैं चेक करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं एलईडी बल्ब लगाता हूँ और यहाँ पर switch इसका ऑन करता हूँ।
करता हूँ।
तो देखिए ये भी बिल्कुल सही काम कर रहा है।
देखिए ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब मैं फिर से इसके switch को ऑन करता हूँ तो देखिए ये बिल्कुल सही काम कर रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यानी कि ये जो switch board का connection हुआ है ये बिल्कुल सही connection है, इसमें किसी प्रकार का कोई गड़बड़ी नहीं है। तो इस तरह से आप अपने घर के लिए switch board का connection कर सकते हैं। लेकिन ये connection सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके घर में अर्थिंग का connection नहीं है। जिनके घर में अर्थिंग का connection नहीं है उनको सिर्फ इतना ही connection करना है, इससे आगे कुछ नहीं करना है, ठीक है। लेकिन जिनके घर में अर्थिंग का connection है उनको इसमें और भी connection करना पड़ेगा। तो इसमें और क्या connection करना पड़ेगा, चलिए वो मैं आपको आगे दिखाता हूं और आपको बताता हूं। तो जिनके घर में अर्थिंग का connection है उनको क्या करना होगा, देखिए यहाँ से यहाँ पर एक वायर जोड़ देना होगा। तो मैं यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से यहाँ पर मैंने वायर जोड़ दिया। अब इसमें क्या करना है, अर्थिंग का connection करना है। तो अर्थिंग का connection कहाँ पर करना है, तो देखिए आप अर्थिंग का connection यहाँ पर कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं यहीं पर अर्थिंग का connection कर देता हूँ, उसके बाद आपको आगे दिखाता हूँ और बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये जो ग्रीन वाला वायर है ये अर्थिंग का वायर है जिसे मैंने यहाँ पर जोड़ दिया। तो इस तरह से ये जो connection है उन लोगों के लिए कंप्लीट हो जाता है जिनके घर में अर्थिंग का connection है। तो जिनके घर में अर्थिंग का connection है उनको इतना connection करना पड़ता है। दोस्तों अगर आपको ये सारा connection समझ में आ गया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में यस जरूर लिख दीजिएगा। अगर आपको ये connection समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स में नो जरूर लिख दीजिएगा। अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा।